प्रिये विद्यार्थियों, बिहरी के दोहों में हम आगे व्याख्या करते हैं निस अंधिहारी नील पट पहरी चली पिये गेहे, कहो दुराई क्यों दुरे, दीप सिखासी दे इस दोहे में कभी ने नाइका की जो कांती है, शरीर की जो उजवलता है, उसका चत्रण क्यार है, देखिए व्यक्या की स्थरें से होती है, अंधिहरी रात में नाइका नीली पशक पहन कर प्रेतम से अभिसार के लिए जा रही है, उसने नीली साड़ी इसलिए पहन रखी थी कि अंधिहरी रात में नीले रंगी साड़ी चमके वी ने किसी को दिखाई नी बूंगी, चुक चाव, प्रेतम से मिल लूंगी। तथा पि उसके शरीर की कांती एसी थी कि अंधिहरी रात में नीले परिधानों में भी छिपी नहीं रह सकती थी। के शबीड इस्टरह से कांती में था कि चाहे उसने घहरे रंग के बस्त्र पहन डखे से तो भी उसकी कांती से उसके अस्तितों का एहसास अंधेहरे में भी लगाया जा सकता था नाइका सप्धारी jakा ओर निशेतर हैं अंधियारी बहुत अंधकार पुम्ह पॉर्ण democrats नील पट Boston नीले वस्तर पहन करhen करके गैरे रंके वस्तर पहन करके करने रेत्ष přियत्म के घर इसे मिलने के लिए अविसार के लिए पह अब तुम ही बता हो सकी तेरी ठीप कि शिखासी भी Boston is a तेरा जो कांती में गात है हो कैसे छिप सकता है। नाइका की सकी कहते है है नाइका इस अंधेरी रात में तुम नीले वस्त्र धारन करके प्रितम के घर जा रही हो। यह सोचकर निगले वस्त्र के या गहरे रंग के वस्त्र कहने होंगे कि अंधेरी रात में तुम्हें कोई नहीं देख पाएगा तथा कि है सकी तुम ही बताओ कि कांती दीपक की लो के समान चमकने वाला ये तुम्हारा सुंदर शरीर किस प्रकार से छिप सकता है कहने का ताक्तिया है कि कांती अपने आप में इतनी चमकीली है कि वो छिपाएग नहीं छिप सकती विशेश की रूप में देखें तो इस दोहे में कभी ने कृष्ण अभिसारिका के भावों का बढ़न किया है अलंकारों की दिश्टी से देखें तो दीप सिखासी दे इसमें मालंकार है दूसरे चरण में दुराई क्यों दूरे दीप सिखासी दे तो इसमें हम अनुपरास की स्थिदी देख सकते हैं पटु पहरी में छेकानुप्रास है और संपूर्ण दोहे में विश्यशक्ति अनंकार को भी देखा जा सकता है। किस पकार से इसकी बाता है। अगला पत देखते हैं। अंधाई सीसी सू लखी बिरह बरनी बिलला वीचही सुखी गुलाब गो छुटी छीटो चुईने का। कवी ने इसमें विरहनी नाइका की विरह दशा का वढ़न किया है। और विरहनन भी उहात्मक जादा है। बड़ा चड़ा करके बर्णना ती शुक्तियपों बर Bayernण भी विरलला वजबरनी विरहाका भीं जलते हे। वरलला वियलाप करते ही दिखाई देते हे। मैंने उसके विरे से जलती हुए शरीर को शीतल करने के लिए ओंधाई सीसी गुलाब जल की पूरी शीशी उसके उडेल दी लेकिन वीचे ही सुखी गुलाब को लेकिन उसके विरे की तपन इतनी अधिक थी कि गुलाब जल जो मैंने उसके शरीर को शीतल करने के लिए डाला वो बीच में ही सूप गया, शीटो छूई नेगाल और उसका एक शीटा भी एक बुंड भी उसके शरीर को नहीं छूप पाई। नायका की सखी कहती है कि हे नायक जब मैंने उससे अखत नायका को विरे की लप्टों में प्रजलित होते हुए और विलाब करते हुए देखा तो उसकी रक्षा करने के लिए मैंने उसके उपर शीटल गुलाब जल की शीशी उलड़ती। परन्तु उसके विरे की लप्टों में इतनी देवरता थी कि गुलाब जल बीच में ही सूप गया और उसकी एक भूंगी नायका के शलीर का सपर्ष नहीं कर सकी अर्था उसका विरेता आप अत्यदिक भेंकर हो उठा ले और प्रकरांतर से सखी नायक से ये कहना चाहती है क आप शिग्रता से हे नायक आप शिग्रता से इस नायका से मिलिए जिससे कि उस विरे की जलन से छुपकारा मिल सके विशेश में देखें तो नायका के जो विरे वर्णन है वो अतिशोक्तिकों वर्णन हुआ है अलंकारों की दृष्टी से देखें तो इसमें अतिशोक्ति पुन अलंकार है और इसके अलावा बिहारी की जो उहात्मक्षेली है वो भी इसमें दिखाई देती है जिसमें वो बढ़ा चड़ा करते हैं अगला पद देखते हैं इत आवत चली जात उत चली छह साथ हाथ चड़ी हिंडोरे सीर है लगी लगी उसासन साथ स्योंग वर्णन का चित्रण हुआ है और बिहारी सत्सही में स्योंग वर्णन का वर्णन चितना चमतकारी है उतना ही चमतकारी वियोग श्रंगार का वर्णन भी है प्रस्तु दोहे में कभी बिहरी ने वियोगार वस्था में नाईका की उनमाद पूंदशा का अन्गुती पूंद चित्रन किया है जठर एक कैस की नाईका की विरावस्था को देखकर के एक सखी दूसरी सखी से कहती है कि हमारी सखी अधन्यास निरंतर दिरग निश्वासे लेती रहती है उस्वास उच्वास निश्वास कि उसकी निश्वासे इतनी तेज हैं कि उन निश्वासों के द्वारा ही वो इतावत कभी इधर आ जाती है चली जात और कभी उधर चली जाती है चली छह साथ हात कभी इधर चली जाती है कभी उधर आ जाती है चडी इंडोरे सीर है वो तो हिंडोले जूले के समन इधर से उधर जूलती रहती है अर्थात उसका शरील विरे के करण इतना क्रश्काय हो गया है इतना कमजोर हो गया है उसकी निश्वासों के द्वारा सांसो के आने जाने से ही शरीर कभी तो 6-7 हाथ इधर आ जाता है कभी उधर चला जाता है देखिए नाइका की विरावस्था को देखकर एक सखी दूसरी सखी से कहती है कि हमारी नाइका अर्था सखी जो है नाइका के रूप में निरंतर दिर्ग निश्वा से लेती रहती है देश-देश सांसे लेती है विरावके कारण वह इतनी दुर्बल करशकाय हो गई है कमजोर हो गई है कि उच्छवास लेते समय भी वह इधर उधर 6-7 हाथ आगे पीछे चली जाती है उस शर्ण लगती है मानों भाए हिंडोले में जूले में बेटि जूल रही है जैसे जूला इधर से उधर पैंडूलम की तरह चलता है उसी तरह से निश्वासों के आने जाने से शरील कभी आगे जब सांस लेती है तो टीछे अट जाता है और सांस चोड़त तो आगे बढ़ जाता है और ऐसा रप्या वो हिंडोले पर बैठी हुई जूल रही है विश्यश्टे के तो बिहारी की इस उक्ति में सवाहुता का सर्वता अभाव है प्रिवल कल्पना का चुमतकार है नाइका का विरावस्था में लंबी-लंबी सांसे बहते समें 6-7 हाथ आगे-पीछे होना एकडम का संवाव गैया है लेकिन नाइका के घुरे को इतना विएक आ अनुक्त विशय वस्तुक प्रिक्षा लंकार दिखाई देता है अनुक्त विशय जिस विशय का वर्णन नहीं किया गया है ऐसा प्रिक्षा से संबंदित अलमकार इसमें इस पर में हमें दिखाई देता है अगली बेख्या देखते हैं लाल तुम्हारे ब्रह की अगनी अनुप अपार कि स्थम दोहे में नाइका की दूतितरी में इसी है इतनीविशेश है प्रस्तु दोहे में नाइका की इसी ब्रहगनी का वर्ण कर रही है। प्रस्तु दोहे में प्रिव्ट जरूम मिटेन जहार इस पध्यांश का दो प्रकार से आर्थ किया गया है। विद्वानों के एकवर्ग के नुसार इस पध्यांश का आशे ग्रिश्मी का प्रिचंड ताप है। तो लाला भगवांदी जिनोंने भी हरी की टीका लिखी हैं उन्होंने इसका अर्थ अर्षू जल का अनुरत प्रवाह लगाया है। इस प्रकार इस दोहे के दो अर्थ हो सकते हैं जो इस प्रकार है। पहला अर्थ देखते हैं। नाइका की विरेद अशा का वड़न करते हुए उसकी सखी या दूती। नाइक को संबोधित करते हुए कहती है कि हे लाल तुम्हारे विरेद की अगनी तो अपने आप में अनुपम और ऐसमित है। तुम्हारी इस विरेद अगनी की विशेष्ता यह है कि सभी प्रकार की अगनिया वर्षा के निरंतर प्रवाह से शमित हो जाती है। कि तुम्हारे विरागनी अश्चु जल के निरंतर प्रवाह से भी नहीं बुशती। अपितु और अधिक प्रजंड हो जाती है। सर से बर्से नीर की नीर के जल के बरसने से भी जरू मिट है न जहार। यह जो जहार है जो जलन है वो मिटती नहीं बलकि और भी ज्यादा बढ़ जाती है। दूसरा अर्थ देखते हैं नाइका की सथी कहती है कि हे लाल हे नायक तुमारी विरागनी अनुपम और अपार है। विरागनी की व्लक्षनता अत्वा अनोखापन यह है कि इस अगनी की जलन असुजल के प्रवास से घटने के स्थान पर और अधिक पढ़ जाती है। और यहां तक कि ग्रिश्म के प्रचंड ताप से भी अगनी नहीं बुस्ती। इस अर्थ की पुस्टी में रत नाकर्जी ने विग्यानिक सथ्य का आश्र भी लिया है। यदि मनश्य के शरीर का कोई अंग तनिक जल जाता है तो ग्रिश्म के ताप अर्थ या सेख से उसकी जलन थोड़ी बहुत गट जाती है। यदि शरीर का अंग बहुत अधिक जल जाता है। अधिक शमन संभव नहीं है। विशेश देखते हैं इस दोहे में। इस दोहे में कभी ने प्रोशित पति का नाइका की जशाका वर्णन किया है। प्रोशित पति का नाइका वो होती है इसका पति विदेश चला गया हो। दूर चला गया हो। नाइका का प्रेतम प्रदेश बया है और वेविरे अगनी में गिजल रही है। अलंकारों को देखें तो व्रत्य अनुप्रास है अगनी अनुप अपार में। कि विभावना अलंकार के स्थिति भी देखते हैं सरसे बर्षे नीर हूं में हम विभावना अलंकार देखते हैं कारण और कारे में संबंध नहीं विश्री शुक्ति जरू मिटेने जहार और छे कानुक्रास अलंकार के स्थिति हम सरसे बर्षे तरशा जरू जहार में छे कहलाने एकत बसत तही म्रग मयूर म्रग बाग जगत तपो बसत